वेलकम करता हूँ आपका मैं नए डिजाइन के साथ हमारे चैनल पर। आज का जो डिजाइन है स्क्रीन के ऊपर है आपके सामने, एक जो स्टाइलिश डिजाइन लेके हाजिर हूँ मैं। इसका जो प्लान भी आप इसमें देख सकते हैं। तो ये डिजाइन रहेगा हमारा। अब बात कर लेते हैं इसकी। तो सबसे पहले जो डिजाइन का साइज है वो है 28 बाई 40। और आपको मैं बता दूँ, अभी जो आप देखेंगे ये थ्री डी वॉक थ्रू होगा, विजुअलाइज्ड होगा, पूरा का पूरा एनिमेटेड, पूरी डिटेल के साथ आपको इसमें सब कुछ बताया जाएगा। इससे पिछला जो आपने हमारा वीडियो अगर नहीं देखा वो नॉर्मल थ्री डी के साथ था, वो भी आप देख सक-, देख सकते हैं। उसका मैं ऊपर आई बटन पे लिंक दे दूँगा, वहाँ से आप इसको देख सकते हैं। तो पूरी डिटेल स्क्रीन के ऊपर है, कितना साइज है, लंबाई चौड़ाई जो भी है वो पूरी डिटेल। 1120 स्क्वायर फीट 124 गज का हमारा डिजाइन है। आगे पीछे से इसको खुला रखा है हमने, आप देख सकते हैं। एक मंजिल का डिजाइन है। और इसके आपको अगर प्लान चाहिए तो कॉन्टैक्ट नंबर हमारा स्क्रीन के ऊपर है, वो आपको प्लान इसका फीस दे के मिल जाएगा। अगर आप इसका प्लान ऑनलाइन डाउनलोड करना चाहते हैं तो ऑनलाइन भी आपका, आपको इसका डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ पे आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं फीस देकर। तो वो पूरी डिटेल आपको वहीं पे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ से आप डायरेक्ट लिंक पे जाएं, क्लिक करें, आपका जो पीडीएफ प्लान है वो डाउनलोड हो जाएगा। तो यहाँ से चलते हैं अंदर। जैसे ही आप देखेंगे यहाँ पे हमारा मेन गेट रहेगा, 10 फीट चौड़ाई में इसको हमने रखा है। और जैसे ही घर के अंदर हम एंटर करते हैं, सामने हमने आगे 5 फीट का स्पेस छोड़ दिया है, आगे खाली गार्डनिंग वगैरह चाहे तो आप कर सकते हैं। उसके बाद एक 6 फीट चौड़ाई में यहाँ पे बरामदा रखा है और बरामदे के अंदर से आप देखेंगे सीढ़ियाँ ऊपर जाएंगी। इसके बाद ही हमारा जो पार्टीशन है घर का जो है वो आप देख सकते हैं। तो इस तरीके का सेटअप रहेगा, बरामदा रहेगा। बरामदे से दो दरवाजे, एक खिड़की आप देख सकते हैं। छोटा जो दरवाजा है हमारा, ये हमने टॉयलेट का दरवाजा रखा है। टॉयलेट बाहर से ही आप इस्तेमाल कर सकते हैं, अंदर से नहीं रखा है इसका दरवाजा। तो कोई भी गेस्ट आए आपका, कोई भी एक्स्ट्रा थर्ड पर्सन, बाहर से ही इसको इस्तेमाल कर सकता है टॉयलेट को। तो ये रहेगा यहाँ पे सेटअप इसका बरामदे से ही। और अभी मैं आपको अंदर लेके चलूंगा। ये जो दूसरा दरवाजा आप देख रहे हैं बड़े वाला, यहाँ से, और जो सीढ़ियों के नीचे स्पेस है वहाँ पे आप बाइक वगैरह पार्क कर सकते हैं। चैनल को आप चैनल पे नए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे वीडियो देखने के लिए जो बेल आइकन का बटन है उसको प्रेस जरूर कर दें। अभी अंदर चलते हैं। अंदर जैसे ही हम जाते हैं, सामने दो दरवाजे रहेंगे दोनों बेडरूम के, एक छोटा दरवाजा बाथरूम का रहेगा। यहाँ पे वॉश बेसिन आप देख सकते हैं। पहले चलिए मैं आपको बाथरूम दिखा देता हूँ। इसमें जो बाथरूम है हमारा, ये आप देख लीजिए एक बार।
ये रहेगा चार बाई पाँच का जो साइज़ है। प्रॉपर एक मैं आपको बता दूँ, जो आपको इसका प्लान चाहिए तो प्रॉपर डिटेल के साथ मिल जाएगा, पूरा का पूरा प्लान आपको बिल्कुल कम रेटों में मिल जाएगा। तो वो लिंक पे जाएँ, लिंक पे से क्लिक करके आप डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं उसको। अभी यहाँ पे ये लॉबी एरिया है हमारा और लॉबी एरिया में ही हमने यहाँ पे किचन डिजाइन की है, आप देख सकते हैं जो सामने है बिल्कुल। ये किचन का स्पेस रहेगा और हर एक चीज़ की डिटेल आपको प्लान के अंदर मिलेगी। अभी यहाँ पे सिर्फ मैं विजुअलाइज आपको दिखा रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे हमने साइज का जो मेंशन नहीं किया है, वो साइज आप देखेंगे वो चाहिए आपको तो वो पूरा का पूरा आपको हमारा जो प्लान होगा टू डी प्लान उसमें मिल जाएगा, जो आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो पीछे जो दो बेडरूम है हमारे, वहाँ पे मैं लेके चलूँगा आपको। पहले एक बेडरूम दिखा देता हूँ क्योंकि जो हमारा एरिया है अट्ठाईस बाई चालीस का काफ़ी कम एरिया होता है वैसे, लेकिन इसमें अच्छा डिजाइन आप बना सकते हैं ओपन स्टाइल का यहाँ पे। तो ये हमारा बेडरूम रहेगा, मास्टर बेडरूम बना सकते हैं इसको। इसके अंदर से आपको देखिए एक बेड लग जाएगा, पीछे वेंटिलेशन के लिए विंडो लगा सकते हैं, पर्दे वगैरह लगा सकते हैं। टीवी स्टैंड यहाँ पे हमने बना के दिखाया है जो कि आपको कॉर्नर में लगा हुआ मिल जाएगा। ये टीवी स्टैंड है हमारा इस तरीके का। और इसमें आप देखेंगे जो पूरा घर है इसमें चार फीट तक हमने टाइल वर्क यहाँ पे करके दिखाया है। एक अलमारी आप इसमें बनवा सकते हैं या फिर आप बनी बनवाई यहाँ पे रख सकते हैं। तो ये स्पेस रहेगा इस बेडरूम का। इसके बाद भी इसमें स्पेस बच जाता है, आप जो है चेयर वगैरह रखना चाहें तो उसके लिए स्पेस यहाँ पे उपलब्ध रहेगा। अब चलिए वापस चलते हैं लॉबी के अंदर और जो दूसरा हमारा बेडरूम है वो देख लेते हैं। ये दूसरे बेडरूम का दरवाजा रहेगा हमारा। ये देखिए बाईपास बेडरूम रहेगा, पीछे जाने के लिए रास्ता इसके अंदर से रहेगा। और किसी भी अन्य जानकारी के लिए आप हमारे WhatsApp number nine eight one three four three seven seven five zero पर संपर्क कर सकते हैं। आप प्लान को खरीदने के लिए भी संपर्क कर सकते हैं। तो हम पीछे आ गए हैं, पीछे भी हमने चार फीट का जो स्पेस है वो छोड़ रखा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं इस टाइप का हमारा जो पीछे का स्पेस रहेगा, क्योंकि आगे और पीछे से हमने इसको बिल्कुल खुला रखा है। आप चाहें देखिए इसको विलेज में बनाए, आपके पास स्पेस है, काफी अच्छा रहेगा। आप चाहें तो इसको as a small farm house भी आप बना सकते हैं। अगर आप खेतों में रहते हैं तो आपको एक अच्छा सुंदर घर चाहिए तो वो भी आप इस टाइप का घर बना सकते हैं। तो अभी मैं चलिए वापस चलता हूँ और वापस जो आपका बेडरूम था दूसरे वाला वो दिखा देता हूँ पूरा मैं थोड़ा सा। यहाँ से आप देखेंगे इसमें भी हमने देखिए टीवी केस यहाँ पे बनाया है अलग से। इसमें एक बेड लग जाएगा, इसमें आप चेयर वगैरह रख सकते हैं यहाँ पे जो दिखाई है हमने। तो इस टाइप का जो हमारा डिजाइन है वो रहेगा दोनों बेडरूम का। ये पूरा सेटअप रहेगा घर का, आपको समझ आ गया होगा कौन सी चीज़ कहाँ पे। अगर समझ नहीं आया तो प्लान आप हमारा डाउनलोड कर सकते हैं, प्लान से आपको पूरी तरह से जो है हर चीज़ समझ आ जाएगी। अब चलिए मैं आपको ऊपर के पार्टीशन में ले चलता हूँ, क्योंकि ऊपर हमारा जो देखिए एक ही मंजिल का डिजाइन है, सिर्फ सीढ़ियाँ हैं यहाँ से, बाकी का जो टेरेस है जो छत है वो पूरी खुली है। तो यहाँ से चलते हैं ऊपर।
तो काफ़ी जो डिज़ाइन है खूबसूरत बनाया गया है। अगर आप अपने एरिया में इस टाइप का डिज़ाइन बनाते हैं तो मैं निश्चित तौर पे कह सकता हूँ कि लोग देखने आएँगे आपका घर कि कम से कम एरिया में इतना अच्छा डिज़ाइन आपको कहाँ से मिला। तो देखिए हमारे और भी डिज़ाइन है, काफ़ी अलग अलग साइजों के डिज़ाइन है, लगभग सभी साइज़ के डिज़ाइन आपको हमारे चैनल पे मिल जाएँगे। अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, चैनल के आप वीडियो में जाके हमारे चैनल को ओपन कीजिए, वीडियो में जाइए, वहाँ पे आपको बहुत सारे वीडियो एक से एक छोटे से लेके बड़े घर तक के कोठी के बंगले के डिज़ाइन मिल जाएँगे। हर तरीके का डिज़ाइन मिल जाएगा आपको जैसा चाहिए। अगर आपको वहाँ पे नहीं मिलता तो आप डायरेक्ट हमसे संपर्क करके वो डिज़ाइन आप बनवा सकते हैं। तो ये तो थी आज के इस डिज़ाइन की डिटेल। आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा और आपने चैनल को भी सब्सक्राइब कर लिया होगा। और वीडियो देखने के लिए मैं आपका बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ।